खबर 36 गड़ से है जहां बस्तर के सबसे बड़े अस्पताल मेडिकल कॉलेज में चुहों का आतंग दिन प्रति दिन बढ़ता जा रहा है। दरसल चुहे मरीजों की दवाईयों से लेकर गुलुकोज तक खापी कर नश्ट कर दे रहे हैं। जिसके लिए कॉलेज प्रवंदन ने पेश्ट कंट्रोल टीम की मदद ली जिसमें करीब 10 लाख रुपए खर्च किये जा रहे हैं। वहीं मामले में कलेक्टर चंदन कुमार ने कहा कि ऐसी समस्या अक्सर बड़े अस्पतालों में होती रहती हैं। देखिए यह कोई भी जो बड़े साच्किये जिकित्ता संस्थान होते हैं। वहां पे पेश्ट जो है एक समस्या रहती है हमेशा के लिए। यह केबल बस्तर के मेटकल कॉलेज में ऐसा में नहीं कहूंगा। यह कई जगह पर रहती है क्योंकि वहां पर और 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 अर्गेनिक बायोमास के अभलेवलिटी रहती है। तो पेश्ट कंट्रोल मेकानिजम के तथ वहां पे भी टेंडर किया गया। पर पिश्ट कंट्रोल एक्ट का जो गतिविदी है वो अभी क्रिया सील है। जो मुझे अभी तक रिपोर्ट दिया गया है वहां पे मेटकल कॉलेज के तरफ से। उसमें लगए बारा सो ऐसे चूहों को वहां से हटाया गया है साफ किया गया।